What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Love family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। एक जो मैसेज है वो रेगुलर और कंटिन्यूअस ये मुझे मिल रहा है कि सर पेन यूज़ क्यों नहीं कर रहे हो, तो उसका रीज़न आप लोगों के सामने है। राइट हैंड का थोड़ा एक्सीडेंट हुआ जिसकी वजह से जो अब पेन नहीं पकड़ पा रहा हूँ। पीपीटी वगैरह भी जो बनाई जा रही है वो कंप्लीटली लेफ्ट हैंड यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए उसमें भी काफ़ी टाइम लग रहा है, उसके लिए काफ़ी जल्दी उठना पड़ रहा है, तब जाकर आप लोगों तक ये पीपीटी पहुंच पा रही है, क्योंकि मैं राइट हैंड पर्सन हूँ, ठीक है, यानी कि मैं अपना राइट हैंड यूज़ करता हूँ नॉर्मली, पर लेकिन अभी फिलहाल लेफ्ट हैंड यूज़ करना पड़ रहा है कंप्लीटली सारे काम करने के लिए। तो इसलिए एक तो पीपीटी इसलिए नहीं यहाँ पर थोड़ी सी लेट आ पा रही है आप लोगों की वीडियो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये कि पेन नहीं चला पा रहा हूँ क्योंकि पेन पकड़ा नहीं जा रहा है इस हाथ से, ठीक है, इसकी वजह से पेन नहीं चल पा रहा है। तो पेन पकड़ने की कंडीशन नहीं है हाथ की, वरना कोई दिक्कत नहीं थी। एक बार तो मुझे लगा पता नहीं वीडियो भी आ पाएगी नहीं आ पाएगी, पर हाँ फिर मैंने सोचा कि बिना पेन के भी तो बनाई जा सकती है वीडियो, और कई सारे बच्चों के द्वारा अप्रिशिएट भी किया गया, तो ये रीज़न था। अब काफ़ी हद तक सिचुएशन जो है वो सही है, मुझे लग रहा है कि तीन चार दिन के अंदर और जो है जो कंडीशन जो है वो सही हो जाएगी और पेन पकड़ने लायक हो जाएगा, ठीक है। तो फिर पेन से मैं आप लोगों को लेक्चर प्रोवाइड कराऊंगा। अभी फिलहाल इसको प्लीज़ ऐसे ही एडजस्ट कर लीजिए आप लोग, ठीक है। उसके बाद में फिर चीज़ें नॉर्मल आप लोगों को नजर आएंगी, ओके। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, छोटा सा एक एक्सीडेंट था, अब चीज़ें जो है वो सारी सही हैं, तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आज का जो आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन है यहाँ पर ये है यहाँ पर कैरेबियन सी, ठीक है, तो जाकर इसको मैप में निहारेगा। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करेंगे आज के द Hindu newspaper में। जैसे जैसे चीजें आगे बढ़ेगी आप लोग चीजों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि क्या क्या आज है डिस्कस करने के लिए, और कई सारे आर्टिकल हैं इंपॉर्टेंट हैं। इसी के साथ में जो पीडीएफ है मैंने आप लोगों की वो भी प्रोवाइड करा दी है, उनको भी जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम पर। थोड़ा सा टाइम लग गया क्योंकि मैंने बोला ना अभी कि सारी चीजें जो हैं वो एक लेफ्ट हैंड से करनी पड़ रही हैं और आदत बिल्कुल नहीं है, तो उसकी वजह से थोड़ी लेट हो जाती है चीजें। आर्टिकल्स देख लेते हैं यहाँ पर, जो आर्टिकल्स में क्या क्या बातें की जा रही है एक एक कर कर यहाँ पर हम लोग जानेंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आज मैं टोटल मिलाकर चार आर्टिकल डिस्कस करने वाला हूं। तो जो चार आर्टिकल हैं यहाँ पर, उनमें से एक आर्टिकल जो आप लोगों का रहेगा वो अर्मीनिया और अजरबैजान के रिलेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। एक आर्टिकल जो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा वो आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा, बेसिकली वन सेकेंड, ये आर्टिकल आप लोगों का देखने को मिलेगा तमिलनाडु के बारे में। तो तमिलनाडु के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट आप लोगों को जानने को मिलेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो है यहाँ पर, नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों के सामने आएगा यहाँ पर, जो हमारी कंट्री में अगर किसी के साथ में कुछ गलत काम होता है तो उसका कितना हक है, उसके कितने राइट हैं, तो उसके बारे में एक सिस्टम हमारी कंट्री में वो कितना फॉलो करके चला जा रहा है ये है। और इसी के साथ में जो नेक्स्ट आर्टिकल होगा ये हमारी कंट्री का स्टैंड क्या है आज के डेट में एशिया के अंदर, क्यों हमारी कंट्री कहाँ पर स्टैंड कर रही है, खासकर एक्सपोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल है, ठीक है। तो ये आर्टिकल मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं। तो एक एक कर कर आर्टिकल हम लोग यहाँ पर अच्छे से देखेंगे।
तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा आज आप लोग कार्टून वार्टून नहीं लगा पा रहा हूँ, एक तो थोड़ी सी मतलब एक तरीके से जो चीज़ें हैं, एक मुझे बाद में निकलना भी है, थोड़ा सा पट्टी वगैरह कराने जाना है इसके ऊपर, ठीक है, तो वो भी सारी चीज़ें। तो अभी मैं आप लोगों की जो नैनो मैगजीन है वो कोशिश करूंगा कि टाइम पर आ जाए, पर फिलहाल अभी चार आर्टिकल डिस्कस कर रहा हूँ, जो भी बचेगी, जो चीज़ें बचेंगी उनको फिर हम लोग बाद में कवर कर लेंगे। अगर ज़्यादा लंबा लगेगा लेक्चर तो हो सकता है कि तीन भी कवर करूँ मैं, ठीक है। बाकी का जो बचेगा वो आप लोगों का या तो शाम को या फिर जो नेक्स्ट डे का जो डिस्कशन होगा उसमें मैं इंक्लूड कर लूंगा, तो उसके लिए टेंशन मत लीजिएगा आप लोग, वो मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। एक आर्टिकल कल का आप लोगों का बचा हुआ है वो भी कवर कर लूंगा। रीजन ये है कि एक हाथ से बनाते में टाइम काफी ज़्यादा लग जाता है, तो उसकी वजह से एक आधा आर्टिकल मुझे छोड़ना पड़ रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम कवर हो जाता है और वो हाथ भी दुखने लगता है, लेफ्ट हैंड से आदत नहीं है ना काम को करने की, तो इसकी वजह से थोड़ी दिक्कत हो रही है। ओके, सबसे पहले क्वेश्चन आप लोगों के सामने बात की जा रही है अर्मीनिया और अजरबैजान के बारे में। तो अर्मीनिया और अजरबैजान को मैप में भी आप लोगों को दिखाऊंगा, उससे पहले आप लोग यहाँ पर ये देखिए क्वेश्चन है आप लोगों के सामने। अर्मीनिया और अजरबैजान को पॉलिटिकल सॉल्यूशन की जरूरत है अगर उनके जो युद्ध विराम संधि को प्रॉपर वे में आप लोगों को लेकर चलना है। हुआ क्या था, दोनों कंट्री के बीच में झड़प हुई और उसके चलते अब इसमें एक युद्ध विराम लाने की बात की जा रही है, पर लेकिन ये युद्ध विराम जिसके बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं वो अप टू the mark यहाँ पर नहीं है, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे, जो ये युद्ध विराम है जिसके बारे में यहाँ पर बात करें, कितने हद तक यहाँ पर जो चीजें हैं वो कंट्रोल करके चली जा सकती है, उसके बारे में हम लोग जानेंगे और अभी फिलहाल क्या सोल्यूशन निकल सकता है। और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह जो आर्टिकल के अंदर भी नहीं है, मैं इंडिया का एंगल भी आप लोगों को यहाँ पर बताकर चलूंगा। तो पहले आप लोग अर्मीनिया और अजरबैजान को देखिए मैप के अंदर में कि कहां पर ये लोकेटेड है। ये यहाँ पर कैस्पियन सी देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा अजरबैजान, तो यहाँ पर इसी के साथ में यहाँ पर हो गया अर्मीनिया। अगर मैं आप लोगों को अपनी कंट्री कंपेयर में इसको आप लोगों को दिखाऊं, ठीक है, तो ये यहाँ पर अपनी प्यारी कंट्री हो गई। हमारी कंट्री के अगर आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा नॉर्थ वेस्ट में जाएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगा कैस्पियन सी। कैस्पियन सी हो गया, इधर जो इसके थोड़ा सा लेफ्ट में अगर आप लोग चलेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आप लोगों को ये अर्मीनिया अजरबैजान वाला रीजन हो गया, और यहाँ पर ये हो गया जो हो गया ब्लैक सी। तो ब्लैक सी और कैस्पियन सी वाले जो बीच का रीजन है उसके बारे में बात की जा रही है। इस रीजन के बारे में थोड़ी सी बातें मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। इस रीजन को काउकासुस के नाम से भी जानते हैं, काउकासस या फिर काउकासिया के नाम से इसको जानते हैं, जो कि ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच में पड़ता है। हमारी कंट्री के वेस्टर्न साइड में आप लोग थोड़ा सा जाएंगे, खासकर नॉर्थ वेस्ट साइड में अगर मैं बोलना चाहूं तो वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसी के साथ में जो ब्लैक सी और कैस्पियन सी है उसके बीच में ये जो कंट्री है, अर्मीनिया हो गया, अजरबैजान हो गया, जॉर्जिया हो गया, इसी के साथ में कुछ पोर्शन आप लोगों का सदर्न, जो सदर्न रसिया उसका देखने को मिलेगा। इस सारे रीजन को मिलाकर यहाँ पर यह है काउकासिया के नाम से आप लोग जानते हैं, या फिर इसको काउकासिस के नाम से भी आप लोग जानते हैं। तो इस पर्टिकुलर रीजन के बीच का जो रीजन है इसके बारे में मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं। तो ये जो रीजन है यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। तो इसको समझने के लिए थोड़ा सा आप लोग अपनी कंट्री और पाकिस्तान के जो रीजन है उसको आप लोग थोड़ा कंपेयर कर सकते हैं। आज की डेट में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जम्मू एंड कश्मीर को लेकर झड़प रहती है। कुछ पोर्शन यहाँ पर आज के डेट में पाकिस्तान के कंट्रोल में है और कुछ पोर्शन हमारे है। हालांकि पोर्शन तो सारा हमारे ही है, पर लेकिन आधा पाकिस्तान ने हथियार रखा है। अगर यहाँ पर आप लोगों से बात करूं तो उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पर एक रीजन है जिसका नाम है नागोर्नो काराबाख, ठीक है। तो ये जो रीजन है बेसिकली जो आप लोग यहाँ पर मैप में भी आप लोग इसको देख सकते हैं, एग्जैक्टली जो रीजन है यहाँ पर ये हो गया, ठीक है। तो नागोर्नो ये कारबक वाला जो रीजन है, इस पर्टिकुलर रीजन के बारे में बात करें, जो रेड रीजन आप लोगों को अर्मीनिया और अजरबैजान के बीच में देखने को मिल रहा है। ये जो रीजन है इसके बारे में थोड़ा सा अगर मैं पास्ट आप लोगों को बताऊं, अगर टेरिटरी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो 95% जो इथनिक जो जनता है यहाँ पर वो अर्मीनिया की है। अर्मीनिया के अंदर क्रिश्चियनिटी है, यानी कि मैक्सिमम जो ये एरिया है जो यहाँ पर आज के डेट में नागोर्नो काराबाख वाला, ये मैक्सिमम जो अर्मीनिया की क्रिश्चियनिटी वाली जो पॉपुलेशन यहाँ पर पाई जाती है, पर इंटरनेशनली ये जो रीजन है अजरबैजान के अंडर में है। तो आप लोग यहाँ पर ये जो रीजन है अजरबैजान के अंडर में है। वैसे यहाँ पर क्रिश्चियनिटी के लोग पाए जाते हैं और अजरबैजान एक मुस्लिम कंट्री है, तो इसके चलते दोनों के बीच में झड़प रहती है। अगर बात करें डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के बारे में तो दोनों कंट्री जो है उनके बीच में time to time political interest को लेकर, जैसे हमारी कंट्री में इलेक्शन होते हैं तो हम यहाँ पर जम्मू कश्मीर वाले मुद्दे को उठा लेते हैं, पाकिस्तान के में इलेक्शन होते हैं तो पाकिस्तान वाले जम्मू कश्मीर वाले मुद्दे को उठा लेते हैं। तो दोनों कंट्री के द्वारा टाइम टू टाइम यहाँ पर इस मुद्दे को यूज किया जाता है अपने पॉलिटिकल गेन के लिए, और जिसकी वजह से यहाँ पर कई बार झड़प होती है और कई सारे लोगों की जान चली जाती है। तो यहाँ पर भी ये चीज कॉन्टिन्यूअस देखने को मिलती है। अगर बात करूं 1920 में यहां पर जो ये नागोर्नो और कारबक जो एक ऑटोनोमस रीजन हुआ करता था, फिर ये किसके अंडर में, अजरबैजान के अंडर में। सोवियत यूनियन जिसको आप लोग यूएसएसआर के नाम से भी जानते थे, उसका विघटन हुआ, उसके बाद में कई सारे रीजन जो थे वो डिवाइड हो गए। 1988 में जो यहाँ पर नागोर्नो कारबक जो वाला रीजन था ये रिजोल्यूशन के थ्रू ज्वाइन करना चाहता था यहाँ पर अर्मीनिया को, पर लेकिन अजरबैजान ने यहाँ पर इसको एक्सेप्ट नहीं किया। 1991 में यहाँ पर एक तरीके से इसने बोला कि वो ऑटोनोमस रीजन रहेगा, किसी को भी ज्वाइन नहीं करेगा, पर लेकिन ये भी चीज जो थी वो अजरबैजान को नागवार गुजरी, क्योंकि अजरबैजान जो था वो उस पर अपना कंट्रोल रखता था। दोनों कंट्री के बीच में लड़ाई हो गई यहाँ पर अर्मीनिया और अजरबैजान के बीच में इस पर्टिकुलर रीजन को लेकर हजारों लोगों की जान चली गई और बहुत सारे लोग जो थे वो रिफ्यूजी बन गए। तब यहां पर 1991 से लेकर 1994 तक चीजें चली और 1994 में रसिया बीच में आया। रसिया ने बोला कि ऐसी चीजें नहीं चलेगी, आप लोग यहां पर सीज फायर करो, यानी कि लड़ाई जो है उसको रोको, और दोनों को शांति में बनाकर रखने की कोशिश की गई। पर लेकिन ये चीजें ऐसी हैं आज की डेट में आप लोग देखें 1947 से अगर आज तक हम लोग कंपेयर करें कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में शांति आ गई है, नहीं आई है ना, तो ऐसे ही कुछ यहां पर चल रहा है। तो 1994 से लेकर नाइनटीन दो टू थाउजेंड सिक्सटीन तक यहां पर शांति तो बनी रही, पर कई बार सीज फायर का वॉयलेशन हुआ। जैसे मैंने भी बताया था हमारी कंट्री और पाकिस्तान के बीच में पिछले जो पिछली जनवरी से लेकर जो अभी अब अगर आप लोग दिसंबर तक का बात करेंगे तो यहां पर लगभग 4000 से ज्यादा बार सीज फायर का वॉयलेशन हो चुका है। तो अभी रिसेंटली यहाँ पर 2016 में 4 दिन की वॉर भी चली दोनों कंट्री के बीच में। तो अजरबैजान जो अर्मेनिया है यहाँ पर हंड्रेड्स ऑफ जो लोग हैं उनकी यहाँ पर डेथ हो जाती है, कई बार ऐसी कंडीशन देखने को मिली है, पास्ट में भी कई बार वायलेशन देखने को मिलते हैं। तो फिर से कुछ ऐसा माहौल बना यहाँ पर और दोनों कंट्री के बीच में झड़प हो गई। दोनों कंट्री के बीच में जो झड़प हो गई तो इसमें सबसे इंटरेस्टिंग जो बात है वो यहाँ पर ये कि अभी फिलहाल तो ये एक इंटरनल इशू है, पर लेकिन आने वाले टाइम में यहाँ पर ये एक इंटरनेशनल इशू काफी लार्ज स्केल पर बन सकता है, क्योंकि रसिया जो है वो अर्मीनिया को सपोर्ट करता है, ठीक है, जबकि तुर्की और यूएसए जो है वो अजरबैजान को सपोर्ट करता है। ईरान के अंदर जो मैक्सिमम जो अजरी माइनॉरिटी कम्युनिटी है वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं अजरबैजान के सपोर्ट में खड़े हुए मिलते हैं। तो इनडायरेक्ट वे में अगर बोला जाए तो यहाँ पर तुर्की और रसिया के बीच में झड़प हो सकती है काफी लार्ज स्केल पर इस पर्टिकुलर एरिया को लेकर। तो तुर्की और रसिया अगर इसमें इन्वॉल्व होते हैं तो फिर कहीं ना कहीं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में यूएसए का भी इसमें पोर्शन आप लोगों को इन्वॉल्वमेंट का होता हुआ नजर आएगा और कई सारी और यहाँ पर चीजें आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। तो इसलिए यहाँ पर सीज फायर के ऊपर ज्यादा फोकस दिया जाता है। तो सिक्स वीक जो लॉन्ग वॉर यहां पर चली अभी रिसेंटली जो नेग्रोना और कार्बक रीजन के अंदर में, तो रसिया ने यहां पर बोला कि आप लोग शांति बनाकर रखो, तो अजरबैजान और रसिया के बीच में शांति बनाने की कोशिश की गई है। तो अजरबैजान के जो प्रेसिडेंट हैं, जो लास्ट सितंबर से यहां पर चीजों को लेकर काफी दोनों कंट्री के बीच में झड़प चल रही थी इस पर्टिकुलर रीजन को लेकर, अभी सिचुएशन यहां पर यह बन गई है कि ये रीजन अब तक अर्मीनिया के जो ट्रूप है कुछ तो उसके कंट्रोल में चल रहा था और कुछ यहां पर जो प्रोक्सीज है यानी कि लोकल एरिया के जो लीडर हैं उनके कंट्रोल में चल रहा था। पर अभी क्या हुआ यहां पर, अभी ये हुआ जब रसिया ने यहां पर बोला कि दोनों आपस में आप लोग निपटारा कर लो, तो अब ये सारा रीजन जो है मैक्सिमम ये फिर से अजरबैजान के कंट्रोल में दे दिया गया है। यानी कि सिचुएशन को सुधारा नहीं गया, सिचुएशन ऐसी की ऐसी नाजुक बनी हुई है। 1991 से लेकर 1994 तक का जो चीजें यहां पर अर्मीनिया के द्वारा जीती गई थी वो चीजें यहां पर अजरबैजान के कंट्रोल में है आज के में, और अजरबैजान के कंट्रोल में है तो फिर से यहां पर अगर कभी भी कुछ भी बातें होती हैं तो सॉल्यूशन नहीं है यहां पर, एक तरीके से उन्हें कहते हैं टेम्परेरी पीस बनाया गया है यहां पर एक तरीके से। तो एक तरीके से फर्जाइल ट्रूस इसको बोला गया है, यानी कि नाजुक युद्ध विराम है यहां पर, ये अनरिजोल्व डिस्प्यूट यानी कि अनसुलझा विवाद है यहां पर ये। तो ये जो विवाद है यहाँ पर ये ऐसे ही कंटिन्यूअस रहने वाला है। जिस तरीके का माहौल आज के में देखने को मिल रहा है, सिचुएशन जो है वो ऐसी की ऐसी बनी हुई है और यथा स्थिति यहाँ पर है। तो आने वाले टाइम में भी यहाँ पर देखते हैं कब तक जो चीजें हैं वो सुधर पाती हैं। अभी फिलहाल जो है ये कंडीशन ऐसी ही बनी हुई है। पर लेकिन अपनी कंट्री का अगर मैं आप लोगों से एंगल यहाँ पर बात करूं, इंडिया के ऊपर इसका क्या इफेक्ट पड़ता है। अर्मीनिया के साथ में इंडिया के रिलेशन काफी अच्छे हैं, पर लेकिन अजरबैजान के साथ में पाकिस्तान के रिलेशन काफी अच्छे हैं। पाकिस्तान यहां पर सेकंड कंट्री है यहां पर आफ्टर तुर्की जिसने यहां पर अजरबैजान को रिकॉग्नाइज किया कि अजरबैजान एक इंडिपेंडेंट कंट्री है। पर लेकिन अर्मीनिया को आज की डेट तक पाकिस्तान ओनली ऐसी कंट्री जिसने रिकॉग्नाइज नहीं किया और सब पाकिस्तान अर्मीनिया को रिकॉग्नाइज कर चुके हैं। तो यानी कि पाकिस्तान जो है कंप्लीटली अजरबैजान को सपोर्ट करता है और अजरबैजान पाकिस्तान को सपोर्ट करता है जम्मू एंड कश्मीर वाले मुद्दे पर। तो अजरबैजान के साथ में इसका मतलब ये नहीं कि हमारे अच्छे रिलेशन नहीं है, नहीं, अजरबैजान के साथ में हमारे नॉर्मल रिलेशन है, कोई ज्यादा बिगड़े नहीं है। पर हाँ ये कि पाकिस्तान जो है वो हमेशा अजरबैजान और अजरबैजान पाकिस्तान को सपोर्ट करता है जब हमारे बायलैटरल इशू के बारे में बात करते हैं पाकिस्तान के साथ में। तो ये थोड़ा सा एक मुद्दा है जो कि हमको सोचने के लिए कई बार मजबूर करता है। अर्मीनिया जो है उसके क्लोज रिलेशन मैंने अभी आप लोगों को बताया इंडिया के साथ में। और अगर बात करें हमारी कंट्री भी यहां पर एक बैलेंस ऑफ पावर का काम करती है, चीजों को बैलेंस करने का। जब जब यहां पर अजरबैजान को पाकिस्तान और तुर्की सपोर्ट करते हैं तब तब अर्मीनिया को हम लोग सपोर्ट करते हैं, और अजरबैजान यहां पर कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान को सपोर्ट करता है। तो इसलिए यहां पर एक एंगल हमारा भी यहां पर देखने को मिलता है। वैसे अलग अलग कंट्री को हम लोग देखें, अजरबैजान और अर्मीनिया को अलग तरीके से देखें तो हमारे रिलेशन दोनों कंट्री के साथ में कई अच्छे लेवल पर भी है, कई सारे लेवल पर हम लोग मिलकर भी काम करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि दोनों कंट्री के बीच में झड़प है हमको लेकर, झड़प उनकी खुद को लेकर है, पर हाँ सपोर्ट हमारा अर्मीनिया को ज्यादा रहता है, जिस तरीके से अर्मीनिया हमको सपोर्ट करता है, ये आप लोग कुछ बातें बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये कंप्लीट इशू है जिसके बारे में मैंने आप लोगों से बात करी, बेसिक क्या है वो भी मैंने आप लोगों से यहाँ पर कवर किया। तो ये कुछ ऐसी चीजें जिनके बारे में आप लोग जरूर आइडिया रखिएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है, ओके। तो इसीलिए यहाँ पर एक कर्सर यूज करना पड़ता है, उसका बेसिक रीजन ये है क्योंकि जैसे पेन होता तो मैं प्रॉपर यहाँ पर मार्क करता, पर लेकिन पेन यहाँ पर एक तरीके से यूज नहीं हो पा रहा है, तो ये दिक्कत देखने को मिलती है, ठीक है। कोई नहीं, चलिए फिर भी कर्सर की I hope कि कर्सर की हेल्प से आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन नहीं रहता होगा। कोशिश यही करता हूं कि कर्सर भी आप लोगों को प्रॉपर दिखता रहे ताकि चीजें आप लोगों की समझ में आती रहेगी कहां से मैं किस पर्टिकुलर पॉइंट पर पढ़ रहा हूं अभी स्लाइड को, ठीक है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में। नेक्स्ट आर्टिकल जो यहाँ पर ये बात कर रहा है तमिलनाडु के बारे में। तमिलनाडु के जो गवर्नर है उनका नाम है बनवारी लाल पुरोहित। बनवारी लाल पुरोहित के पास में एक केस पड़ा हुआ है काफी लंबे समय से। ये केस है राजीव गांधी जी के असैसिनेशन से रिलेटेड। राजीव गांधी जी की हत्या कर दी गई थी, तब से लेके कई सारे लोगों को सजा सुनाई गई थी, वो सारे लोग आज के डेट में भी जेल में पड़े हुए हैं। तो कई बार ये बात की जाती है कि अब यहाँ पर इन लोगों को एक तरीके से पिटीशन, खासकर दया की पिटीशन यहाँ पर इनको दे देनी चाहिए, छोड़ देना चाहिए इनको। इसके बारे में कई बार यहाँ पर बात हो चुकी है। तो यहाँ पर ए जो यहाँ पर अगर बात करें अभी फिलहाल, अगर अब फिलहाल जो केस चल रहा है उसके बारे में बात करें तो यहाँ पर एजी एजी पिरारिवलन, तो यहाँ पर ये पर्टिकुलर पर्सनैलिटी है जिनके द्वारा सात लोगों को ये कन्विक्टेड पाया गया था असैसिनेशन के केस में, तो इनके द्वारा पिटीशन फाइल की गई थी। सितंबर 2018 में यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऑब्जर्व किया गया कि आज के डेट में अगर पिटीशन के बारे में बात करें तो गवर्नर यहाँ पर इसके ऊपर डिसीजन लेना चाहिए गवर्नर को, क्योंकि यहाँ पे जो असेंबली है, जो काउंसिल है यहाँ पर, उसके द्वारा भी ये फेवर था यहाँ पर कि सारे के सारे सेवन जो प्रिजनर है जो जेल में आज के डेट में बंद है उनको रिलीज कर दिया जाए। तो ये बात को ध्यान में रखते हुए आज की डेट में भी यहाँ पर ये असेंबली ऑलरेडी बोल चुकी है, पर गवर्नर ने अब तक इसके ऊपर डिसीजन नहीं लिया है। अगर गवर्नर के बारे में बात करें तो एक तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल लाइन पर अगर गवर्नर को चलना चाहिए तो एग्जीक्यूटिव ऑलरेडी पास कर चुके हैं, तो गवर्नर को भी यहाँ पर उसी को फॉलो करते हुए अपना काम करना चाहिए था, पर गवर्नर ने अभी इसका अपना काम नहीं किया है। देखिए आप लोग इसको ऐसे समझिए कि यहाँ पर एक तरीके से आज के डेट में अगर आप बात करें हम लोग प्रेसिडेंट की, तो प्रेसिडेंट जो ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है हमारी कंट्री में सेंट्रल गवर्नमेंट की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसके हिसाब से काम करेगा, हमारे संविधान के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो। पर लेकिन जब गवर्नर है वो इंडिपेंडेंटली काम करने लग जाए तो फिर दिक्कत यहां पर देखने को मिलती है। तो पांच जज की बेंच सुप्रीम कोर्ट की, जिसका नाम है Maru Ram versus union of India, उन्नीस सौ इक्यासी का केस है, उसमें यह बोला गया था कि आर्टिकल इकहत्तर जो है वो यहां पर बात करता है सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में, और आर्टिकल एक सौ इकसठ जो है वो बात करता है स्टेट गवर्नमेंट के बारे में, नोट प्रेसिडेंट के बारे में और गवर्नर के बारे में। यानी कि अगर यहां पर पार्डनिंग पावर जो है, किसी को पार्डन देना है, किसी को माफ करना है, तो यहां पर आर्टिकल बहत्तर और आर्टिकल एक सौ इकसठ जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बारे में बात करते हैं, ना कि प्रेसिडेंट और गवर्नर के बारे में बात करते हैं। तो मतलब क्या हो गया इसका? इसका मतलब ये हो गया कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट किसी पर्टिकुलर पर्सन को पार्डन देना चाहते हैं इस एक तरीके से, तो यहाँ पर उस टाइम पर जो गवर्नर है या फिर प्रेसिडेंट है उनको सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की बात माननी पड़ेगी, उनके हाथ में खुद की पावर नहीं है। ये हमारी कंट्री में जो संविधान में आर्टिकल बहत्तर और आर्टिकल एक सौ इकसठ बात करता है, तो ये बातें ऑलरेडी आर्टिकल में लिखी हुई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को चीजें फॉलो करनी है। पर लेकिन आज के डेट में जो गवर्नर यहाँ पर काम कर रहे हैं तमिलनाडु के अंदर, वो यहाँ पर ये पैटर्न को फॉलो करके नहीं चल रहे हैं। अगर नेक्स्ट केस के बारे में बात करें, वी आर कृष्णन अय्यर, इसमें मेजोरिटी ऑफ जजमेंट ने यहां पर यह बोला था कि advice, advice of the appropriate जो गवर्नमेंट है वो बाइंड है हेड ऑफ द स्टेट, यानी कि हेड ऑफ द स्टेट कौन होता है, स्टेट गवर्नमेंट में गवर्नर होता है और सेंट्रल गवर्नमेंट में वो प्रेसिडेंट होते हैं। तो अगर जो गवर्नमेंट है, जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है, जो सही से चुनकर जो गवर्नमेंट आई है, अगर वो यहां पर एडवाइस करती है स्टेट के हेड को, यानी कि गवर्नर को या फिर प्रेसिडेंट को, तो उनको वो एडवाइस माननी पड़ेगी, अपनी मनमानी वो वहां पर नहीं चलाएंगे। तो ये बात यहां पर इनके द्वारा बोली गई। गवर्नर जो है वो नाइदर तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ना ही हम लोग गवर्नर को बोल सकते हैं कि वो इंपावर है। इस तरीके का जो रिजोल्यूशन यहां पर प्रेजेंट किया जा रहा है उसको इस तरीके से रोके रखने में उसको यहां पर इसको आगे बढ़ाना चाहिए था। हमारे संविधान में अगर बात करें फंडामेंटल राइट है पार्ट थर्ड में आर्टिकल बारह से लेके आर्टिकल पैंतीस तक, तो इसमें आर्टिकल इक्कीस जो है यहां पर ये राइट टू लाइफ के बारे में बात करता है और बात ये करता है टिल हिज लास्ट ब्रेथ, यानी कि जब प्रिजनर अगर कोई है यहां पर जो जेल में है उसकी आखिरी सांस तक यहां पर उसके पास में ये राइट है, ये यहां पर राइट टू लाइफ हमारा संविधान प्रोवाइड करा रहा है, आप लोग इसको इग्नोर नहीं कर सकते। तो ये बात यहां पर इनके द्वारा बोली जा रही है। गवर्नर जो स्पीकर है वो कई बार अपने डिसीजन ले तो ले लेते हैं, हम उनसे पूछते नहीं है कि आप लोगों का डिसीजन भैया आप लोगों को आंसर देना है अपने डिसीजन के बारे में, पर लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि जुडिशियल स्क्रूटनी नहीं होगी उनकी, यानी कि वो इंडिपेंडेंट तरीके से अपने सारी हरकतें करते रहेंगे और कोई उनसे पूछेगा नहीं, इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है, इसका एक कतई मतलब नहीं है। यानी कि गवर्नर को भी और स्पीकर को भी अगर यहां पर उनका आंसरेबल नहीं है, क्वेश्चन उनसे नहीं पूछे जा रहे हैं, पर लेकिन अगर यहां पर केस पहुंचता है कोर्ट के अंदर में तो जुडिशियल स्क्रूटनी से वो एग्जेम्प्ट नहीं है, उनको भी यहां पर अपना एक तरीके से अपना जो आंसर है वो यहां पर देना पड़ेगा कि आखिर ऐसा थोड़े ना कि मनमानी ढंग से अपना काम करेंगे, तो उनको भी यहां पर ऐसे थोड़े ना कि वो पॉलिटिकल मोटिवेटेड होकर कोई भी अपना इस, इस तरीके से दुनियादारी में जुड़ेंगे, तो उनको यहां पर एक तरीके से प्रॉपर संविधान के तरीके से काम करना पड़ेगा। तो ये बातें यहां पर इसके अंदर समझाई गई हैं। इसी के साथ में जो यहां पर अभी रिसेंटली अगर आप लोग बात करते हैं जो गवर्नर है जो वो डिले कर रहा है, तो इसका कोई मतलब बनता नहीं है, और जितना डिले हो चुके हैं अब और कितना डिले करोगे, तो ये सोचने वाली बात है थोड़ी सी। अभी फिफ्टींथ लेजिस्लेटिव असेंबली है तमिलनाडु के अंदर में, यानी कि जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है तमिलनाडु के अंदर में, अगले साल मई के महीने में दो हज़ार इक्कीस में इस गवर्नमेंट का जो बेसिकली टाइम पीरियड है वो खत्म हो जाएगा, फिर से यहां पर इलेक्शन हो गए, फिर से नई गवर्नमेंट चुनकर आएगी। तो जो रिजोल्यूशन पास किया गया फिलहाल की जो प्रेजेंट गवर्नमेंट के द्वारा, तो ये अगर बात करें आर्टिकल एक सौ इकसठ के हिसाब से तो गवर्नर को उनकी बात मान लेनी चाहिए, पर गवर्नमेंट ने अब तक चीजें, जो गवर्नर ने अब तक चीजें पेंडिंग रखी है, तो अगर इस तरीके से गवर्नर बात नहीं मान रहे हैं तो एक तरीके से बात की जा रही है कि मीनिंगलेस है आर्टिकल एक सौ इकसठ, आर्टिकल एक सौ इकसठ का कोई मतलब ही नहीं रह गया।
असेंबली ने इतने दिनों से चीजें पास कर रखी है, गवर्नर उसको लिए बैठा है, तो आर्टिकल 161 का मतलब क्या रह गया? तो ये तो मीनिंगलेस हो गया। तो इसको तो आप लोगों को बोलना चाहिए कि एक तरीके से गवर्नर को तो यहाँ पर इसमें बहुत पहले डिसीजन देना चाहिए था, तो अब तक रोके हुए तो, तो ये मीनिंगलेस हो गया, तो मीनिंगलेस हो गया, ये काम ही नहीं कर पा रहा है अपना जो आर्टिकल है। तो इसलिए सही तरीका नहीं है, थोड़ा सा इसको सही तरीके से आप लोगों को लेकर चलना चाहिए। और आर्टिकल 161 में जो चीजें लिखी हुई हैं, गवर्नर को अपनी जो बात है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हिसाब से माननी चाहिए, पर गवर्नमेंट गवर्नर अब तक इसको कंप्लीटली इग्नोर कर रहे हैं, तो ये सही तरीका यहां पर नहीं है। तो ये बातें यहां पर समझाने की कोशिश की गई है, ठीक है। तो ये है यहां पर कंप्लीट आर्टिकल। I hope कि आप लोगों के माइंड में कंप्लीट क्लैरिटी इसको लेकर आई होगी। आइए अब आगे चलते हैं यहाँ पर जो नेक्स्ट आर्टिकल है, यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल जो है हमारी कंट्री में, मान लीजिए कई बार आप लोगों ने रेप के केसेस हमारी कंट्री में देखे हैं, पर लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर पर्सन का इस तरीके से रेप होता है तो उस टाइम पर आप लोगों को देखने को मिलेगा उस पर ज्यादा फोकस नहीं रहता है, उसको कंप्लीटली इग्नोर किया जाता है जब यहां पर कोर्ट के अंदर जो चीजें चलती हैं, ठीक है, उसको बस एक तरीके से गवाह के तौर पर उसको समझा जाता है, बाकी सारी चीजें जो है वो साइड में रखी जाती है। तो उसको भी यहां पर इन्वॉल्व करना चाहिए पूरे प्रोसीजर में, ताकि उसके हक उसके राइट के बारे में बात की जा सके। सबसे पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह बात की जा रही है कि प्री एंड पोस्ट क्राइम के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, prevention is better than cure. जब हेल्थ के बारे में बात करते हैं, सर्दी आ रही है, आप लोगों को अपने जो गर्म कपड़े निकाल लेने चाहिए, अपनी हेल्थ को अच्छी रखना है। गर्मी आ रही है तो थोड़ा सा नॉर्मल हो जाना चाहिए। तो इसी तरीके से prevention is better than cure वाला फंडा यहां पर आता है जब आप लोग ऐसी कंडीशन देखने को मिलते हैं। इसका मतलब यहां पर यह होता है कि आज की डेट में आप लोगों को प्रॉब्लम होने से पहले अपने आप को सेव कर लेना चाहिए, तो प्रिवेंट कर लेना चाहिए, इन सब हरकतों से अपने आप को बचा लेना चाहिए। तो इसीलिए prevention is better than cure बोला जा रहा है। इसीलिए यहां पर बोला गया कि प्री एंड पोस्ट क्राइम, अगर क्राइम के पहले होने से पहले हम लोग चीजों को रोक दें तो यहां तक ये सारा झंझेला, आप लोगों को सबूत ढूंढने हैं, सब आप लोगों को वकील करना है, कोर्ट में जाना है, कचहरी को ये तारीख पे तारीख, वो सब चीजें, सारी चीजें साइड में रह जाएंगी अगर चीजों को थोड़ा सा पहले ही रोक लिया जाए। तो सबसे पहले तो हमारी कंट्री में एक जो सिस्टम है वो दुरुस्त होना चाहिए अगर इस लेवल पे चीजें नहीं पहुंचे तो, ठीक है। और सबको यहाँ पर एक्सेस मिलना चाहिए जस्टिस का, एक तरीके से कंपनसेशन मिलना चाहिए और असिस्टेंस मिलना चाहिए, खासकर उन लोगों को जो कि यहाँ पर एबल नहीं है यहाँ पर ये चीजों को हैंडल करने में, खासकर जो विक्टिम होते हैं जिनके साथ में कोई हरकतें हो जाती है उनके लिए। तो पर लेकिन ग्राउंड रियलिटी जो है वो कुछ और ही यहाँ पर बताती है। वो क्या बताती है, प्रॉपर वे में चीजों को हैंडल नहीं किया जाता है, एग्जामाइन भी नहीं किया जाता है क्राइम को प्रॉपर वे में। और जो पावरफुल जो अथॉरिटी होती है आज के में, पावरफुल कोई पर्सन है, पॉलिटिकली एक तरीके से पावरफुल है या फिर पैसे के पॉइंट ऑफ से पावरफुल है, वो एक तरीके से केस को जीत कर ले जाता है। बहुत कम लोग आप लोग ऐसे देखने को मिलेंगे जो पावरफुल पर्सनैलिटी है और जेल में पड़े हुए हैं। कोई रेयर इक्का दुक्का केस देखने को मिल जाएगा कि यहाँ फंदा जो है वो गले में पड़ी गया, और जेल में जाने के बाद भी उनकी जो जिंदगी रहती है और जो नॉर्मल पर्सन है उनकी जिंदगी में काफी बड़ा डिफरेंस आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीजें जो हैं वो हम लोग को अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी। अभी जो बात है वो ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आज की डेट में अगर बात करें कैपेसिटी बिल्डिंग के बारे में और इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन के बारे में, ये दो चीजें काफी ज्यादा जरूरी हैं अगर आप लोग रियलिटी में सिचुएशन को ग्राउंड लेवल पर सुधारना चाहते हैं। पोस्ट क्राइम सिनेरियो के बारे में बात करें, जब हरकतें हो जाती हैं जो भी होनी होती हैं, तो उसमें सबसे पहले जो विक्टिम है उसको बस एक विटनेस यानी कि गवाह की तरीके से देखा जाता है। तो सबसे पहले तो ये चीजें आप लोगों को छोड़नी पड़ेगी, उसके भी राइट है, उसकी भी रिक्वायरमेंट है, उनको भी इंक्लूड कर कर आप लोगों को चलना पड़ेगा।
तो एक तरीके से जो कॉन्सेप्चुअलाइजेशन है access of the justice for the victim, वो सही नहीं है हमारी कंट्री में। दूसरा जो बात करें, जो रिक्वायर की बात की जा रही है एक्सिस लेस जो in terms of directive principle of state policy, तो हमारी कंट्री में जो संविधान के अंदर में आर्टिकल 39 ए जो है वो यहाँ पर सेंट्रल, जो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट है उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि यहाँ पर इसके ऊपर फोकस देकर चले और उससे रिलेटेड रूल और रेगुलेशन बनाकर लेकर आए, क्योंकि रूल और रेगुलेशन रहेगा तभी तो काम रहेंगे सही से यहाँ पर। और आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 भी यहाँ पर फंडामेंटल राइट इसको सपोर्ट करते हैं कि यहाँ जो विक्टिम है उसके बारे में हम लोग को सोचना चाहिए। खासकर कई बार तो आप लोगों को एफआईआर ही रजिस्टर होती नजर नहीं आएगी, तो इस तरीके से जो नॉन एफआईआर रजिस्ट्रेशन वाले फंड हैं पहले उनको भी आप लोगों को सुधारना चाहिए। और जो विक्टिम पार्टिसिपेशन है इस कंप्लीटेड प्रोसीजर में उसके बारे में भी आप लोगों को बात करनी चाहिए, उसके भी हक के बारे में बात करनी चाहिए। हर एक हर एक स्टेज पर उसको आप लोगों को इंक्लूड करके चलना चाहिए, ये नहीं कि बस गवाह है बस आप लोग वहां पर उसको बोले कि गवाही देने के लिए आ जाए। उसके भी आप लोगों को जो जो उसके जो जो उसके एक तरीके से उसके माइंड में जो चीजें चल रही हैं, जो जो वहां पर बातें रखना चाह रहा है सामने वाला पर्सन, वो सारे मुद्दे आप लोगों को यहाँ पर सामने रखने चाहिए और उन सबके बारे में आप लोगों को बात करनी चाहिए। तभी जाकर यहाँ पर प्रॉपर वे में आप लोग एक तरीके से एक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को एस्टेब्लिश कर पाएंगे। जब तक आप लोग इसको इस तरीके से लेकर नहीं चलेंगे तब तक यहाँ पर एक तरफा ही आप लोग मुद्दा पूरा बोल सकते हैं। तो हर एक स्टेज पर आप लोग यहाँ पर इनको इंक्लूड करके चलना पड़ेगा। इसी के साथ में इफेक्टिव अगर आप लोग बात करें यहां पर पार्टिसिपेशन के बारे में, तो ये काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि एक तरीके से अगर पर्टिकुलर पर्सन के साथ में कोई दुर्घटना घटी है तो वो अच्छे से जानता है ना कि हाँ उसके साथ में क्या हुआ है, तो उस तरीके से वो ढंग से चीजों को समझ पाएगा हर एक लेवल पर अगर उसको इंक्लूड करके चलेंगे तो। इसी के साथ में लीगल एड भी यहां पर मिलना चाहिए उसको, यानी कि अगर किसी के साथ में कुछ ऐसी चीजें होती है, कई बार एसिड अटैक के विक्टिम आप लोगों को देखने को मिलते हैं, एसिड अटैक उनके ऊपर कर दिया जाता है लड़कियों के ऊपर, तो उनको इलाज नहीं करने के लिए इतना पैसा लगता है, बहुत सारे उनके ऑपरेशन होते हैं, तो इतना पैसा वो कहां से लगे किसी गरीब परिवार की लड़की है, तो वो सारी चीजें रहती हैं। और राइट टू इन्फॉर्मेशन के तहत सारे उनके हक भी हैं चीजों को जानने की, क्या क्या प्रोसीजर में क्या क्या चीजें चल रही हैं। कई बार उनको साइड में रखा जाता है और केस चलता रहता है, उन तक इंफॉर्मेशन ही शेयर नहीं की जाती है, तो वो भी एक गलत तरीका यहां पर है जो कि सामने निकल कर आता है। अगर बात करें विक्टिम के बारे में तो इंफॉर्मेशन होनी चाहिए उसका क्या रोल है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर। इसी के साथ में जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, ठीक है, उसमें क्या क्या एक्सपेक्ट किए कर सकता है वो पर्टिकुलर पर्सन और स्टेटस क्या है ट्रायल का, वो सारी चीजें उसको पता रहनी चाहिए। तो राइट टू इंफॉर्मेशन जो है वो एक तरीके से वो राइट टू प्रोटेक्शन के साथ भी एक तरीके से इंक्लूड होकर यहां पर सामने निकल कर आते हैं। जब तक राइट टू इंफॉर्मेशन नहीं आएगी तो कैसे वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएंगे, तो ये सारी चीजें एक साथ में इंक्लूड कर कर चलनी पड़ेगी। मेडिकल, साइकोलॉजिकल, इसी के साथ में फाइनेंशियल और मटेरियल तरीके की हेल्प असिस्टेंस आप लोग यहां पर विक्टिम को प्रोवाइड कराने पड़ेंगे जो इन सब चीजों का शिकार पर्सन है। इसी के साथ में राइट टू कॉम्पनसेशन भी यहां पर है जो उनको मिलना चाहिए प्रॉपर, पर लेकिन ये लिमिटेड है करंट लॉ के हिसाब से अगर बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट को इसके ऊपर लॉ चेंज करना चाहिए ताकि प्रॉपर वे में इसको इंक्लूड करके चला जाए। और इसमें क्या चाहिए, इसके लिए पॉलिटिकल will चाहिए, यानी कि हमारी पॉलिटिकल पार्टी की इच्छा होनी चाहिए इन चीजों को सुधारने की, पर वो सुधारते ही नहीं है क्योंकि वो अपनी ही जिंदगी में इतने व्यस्त रहते हैं कि उनको इन सब चीजों पर फोकस देने का टाइम ही नहीं मिलता है।
इसलिए यहाँ पर ये ऐसी कंडीशन कंट्री में देखने को मिलती है। विक्टिम कंपनसेशन स्कीम के बारे में बात करूं तो सेक्शन 357 ए का जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है उसके बारे में बात की जा रही है। ये यहाँ पर कहीं ना कहीं आज के डेट में भी एक प्रॉपर एक्सेसिबिलिटी नहीं है इसकी और एडुकेशन नहीं है, यानी कि आज की डेट में भी ये सिस्टम हमारी कंट्री में है पर लेकिन प्रॉपर वे में लोग इसको एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। तो इसको प्रॉपर वे में इसको एक्सेसिबल होना चाहिए, जनता इसके बारे में जाने, इस तरीके से आप लोग इसको सामने निकाल कर लेकर आना चाहिए। ऐसे क्या मतलब है कि आप लोगों ने काम कर रखा है पर लेकिन वो छिपा हुआ रखा है, वो जनता के सामने नहीं है, बस कागज में पड़ा हुआ है, तो इसका कोई मतलब थोड़ी ना रह जाएगा। तो ये सारी बातें आप लोग को अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी। बात की जा रही है यहाँ पर राइट टू रेस्टिट्यूट, इसी के साथ में राइट टू कॉम्पनसेशन, यानी कि जो राइट है एक तरीके से रेस्टिट्यूट लौटाना, ठीक है, तो ये एक तरीके से इन्फोर्सेबल होना चाहिए यहाँ पर प्रॉपर वे में, और कॉम्पनसेशन भी यहाँ पर मिलना चाहिए। और यहाँ पर ये जो क्राइम कंट्रोल और ड्यू प्रोसीजर है वो तो फॉलो करते ही करते हैं आप लोग, ये विक्टिम पार्टिसिपेशन भी यहाँ पर होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप लोग इनको इग्नोर कर कर चलोगे। तो घुमा फिराकर यहाँ पर टोटल मिलाकर आप लोगों से बोलो तो ये बोला गया है कि जिसके साथ में कोई दुर्घटना हुई है, जिसके साथ में कोई दुर्घटना घटी है, उसको भी आप लोगों को इंक्लूड करके चलना है, उसके हक के बारे में बात आप लोगों को करनी है, कंपनसेशन के बारे में बात करनी है, उसके इलाज के बारे में बात करनी है, अगर कहां पर भी क्या क्या चीजें चल रही है उसको उसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। आप लोग उसको अलग थलग डालकर सारे काम अपने आप नहीं कर सकते, ये वैलिड चीज नहीं है, ये गलत तरीका है, ऐसे आप लोग स्टेप नहीं उठा सकते, ठीक है। तो ये है यहाँ पर जो सारी चीजें समझाने की कोशिश की गई है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, ये आर्टिकल थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, इसके बारे में भी आप लोगों से बातें करता हूं। इसका एक ओवरव्यू मैं आप लोगों को बताता हूं एग्जैक्टली चल क्या रहा है। आज की डेट में कोविड नाइनटीन की वजह से ऑल ओवर वर्ल्ड में उथला पतली आ गई यहाँ पर। तो यहाँ पर कोविड नाइनटीन से पहले ये माना जा रहा था कि जो टेक्सटाइल और जो अप्रैल जो इंडस्ट्री है, इनके कपड़ा जो उद्योग है, वो चाइना के अंदर चाइना से बाहर निकल रहा है। रीजन क्या था? रीजन उसका था चाइना के अंदर जो लेबर है वो काफी कॉस्टली हो गई है, तो इसलिए इसको चाइना से बाहर निकालकर इसको बांग्लादेश और श्रीलंका में पहुंचाने की बात की जा रही थी। और काफी लार्ज जो चीजें हैं श्रीलंका और बांग्लादेश में गई भी काफी जो चीजें थी, क्योंकि वहां पर सस्ती लेबर थी और जहां सस्ती लेबर होगी वहां प्रॉफिट अच्छा निकल कर आएगा। तो इसी के चलते आज की डेट में अगर आप लोग इसको देखिए, हमारी कंट्री इसका फायदा उठा सकती थी, पर लेकिन हमारी कंट्री ने ज्यादा फायदा नहीं उठाया। और फिलहाल अभी जो हम लोगों ने बात की थी ना रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप के बारे में, तो उसका भी इंडिया पार्ट नहीं है, तो इसका हमको और ज्यादा खामियाजा भुगतना पड़ेगा। पहले आप लोग ये समझिए आखिर पूरा मुद्दा क्या है। पूरा मुद्दा यह है कि कोविड नाइनटीन से पहले यह लग रहा था कि चाइना के यहाँ से कपड़ा उद्योग और वो सारी इंडस्ट्री काफी सारी यहाँ से रिप्लेस कर कर जाएंगे, पर लेकिन कोविड नाइनटीन जैसी आप सारी चीजें जो थी उनका डायरेक्शन ही चेंज हो गया। उसके बाद में लोगों को लगा कि चाइना के ऊपर ज्यादा डिपेंडेंसी नहीं रखनी चाहिए, पर लेकिन ऑल ओवर वर्ल्ड में इतनी जल्दी चीजों की रिकवरी नहीं हुई जितनी जल्दी चाइना के अंदर चीजों की रिकवरी होगी। यानी कि आज की डेट में जो चाइना के अंदर जो कंपनी स्टेब्लिश है, जो भी चीजें स्टेब्लिश है, वो ऑल ओवर वर्ल्ड से पहले चाइना के अंदर वो रिकवर करके सामने आ चुकी है और चाइना के अंदर आज की डेट में भी प्रॉपर वे में चीजें जो है वो ढंग से काम कर रही है और दूसरी कंट्री में वो रिकवर भी नहीं हो पाई है।
यानी कि चाइना जो है वो काफी लार्ज स्केल पर उसके ऊपर जो इंपैक्ट पड़ा था उससे वो बाहर निकल चुका है और ऑल ओवर वर्ल्ड में दूसरी कंट्री जो है लॉकडाउन की वजह से और कोविड नाइनटीन की वजह से, पेंडेमिक की सिचुएशन की वजह से आज के डेट में झेल रही है। पर चाइना एक अच्छे खासे रिकवरी पाथ पर अब तक आ चुका है। तो चाइना जिस रिकवरी पाथ पर आया इसकी वजह से जो कंपनी वहां पर स्टेब्लिश थी वो वहां से नहीं निकल रही है, क्योंकि उनको वहां पर आज के लिए फिर भी ज्यादा प्रॉफिट मिल रहा है एज कंपेयर टू दूसरी कंट्री में जाकर उनको जो प्रॉफिट मिलेगा अगर उसके साथ में आप लोग कंपेयर करते हैं। तो इसी चीज को यहां पर समझाने की कोशिश की जा रही है कि चाइना जो है आज के डेट में भी एक प्रॉफिटेबल एक अपना पार्ट जो है उसको बचाए हुए है दूसरी कंट्री के कंपेयर में। इंडिया जो है हमारी कंट्री के बारे में अगर बात करें, हम लोग उसको अपनी कंट्री में नहीं ला पा रहे क्योंकि हमारी कंट्री में रूल और रेगुलेशन कुछ ऐसे हैं। चाइना के अंदर भले ही आज के में सिचुएशन कैसी भी हो, पर रूल और रेगुलेशन ग्राउंड लेवल पर ऐसे हैं कि वहां पर बिजनेस स्टार्ट करना है, लैंड वगैरह चाहिए, सारे जो भी टैक्स से रिलेटेड सारी चीजें बड़ी ही आसान है, वहां पर आसानी से बिजनेस कर सकते हैं। इसलिए बड़ी बड़ी कंपनी भी जाकर आज के में चाइना में अपना रूल और रेगुलेशन वहां पर अपना जो बिजनेस है उसको स्टार्ट करती है। हमारी कंट्री में चीजें काफी टफ पड़ जाती हैं, इसलिए हमारी कंट्री में जो चीजें हैं वो स्टार्ट करना वो काफी टफ हो जाता है और चाइना के अंदर आसान रहता है। तो इन सब चीजों के बारे में हम लोगों को फोकस देकर चलना चाहिए, वरना अगर चाइना के अंदर से चीजें निकल कर भी आएंगी तो भी हमारी कंट्री में नहीं पहुंचेंगे अगर जैसी सिचुएशन चल रही है वैसी सिचुएशन चलती रही। तो ये कुछ चीजें हैं जो हम लोग को अंडरस्टैंड करनी चाहिए और अगर ये अंडरस्टैंड हम लोग कर पाएंगे तो तभी इन सब चीजों को हम लोग कंट्रोल भी यहां पर करा पाएंगे। यानी कहने का मतलब यहां पर यह है, आज की डेट में अगर सिचुएशन को आप लोग संभालना चाहते हैं तो अपनी कंट्री में क्या क्या चीजें आप लोगों को चेंज करनी चाहिए। तो आप लोगों को सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर चेंज करना चाहिए जो डोमेस्टिक पब्लिक इन्वेस्टमेंट होता है वो बढ़ाना चाहिए, यानी कि बाहर के ऊपर ज्यादा डिपेंडेंसी नहीं रखनी है, अपनी कंट्री का भी डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट आप लोगों को बढ़ाना है। दूसरा यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात बोली गई, ट्रेड पॉलिसी जो है वो आप लोगों को ढंग से करनी पड़ेगी, थोड़ा सा आराम से उनको इस तरीके से लेकर चलो ताकि प्रोटेक्शनिज्म की जो पॉलिसी है उससे बाहर निकल के आप लोग आओ। आज के लिए प्रोटेक्ट करने की ज्यादा चीजों को कोशिश कर रहे हैं, अपनी कंट्री, अपना व्यापार, अपने लोग, वो सारी चीजें। तो बाहर की कंट्री क्या आएगी जब सब चीज अपने अपने बारे में बात करोगे जैसे डोनाल्ड ट्रंप करते हैं, तो वो सारी चीजों से आप लोगों को थोड़ा सा बाहर निकलना पड़ेगा, तब जाकर चीजें आप लोग थोड़ी सी संभाल पाओगे। और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर बोला गया है वो है वुमेन का पार्टिसिपेशन लेबर फोर्स में, जो काफी कम देखने को मिलता है। तो महिलाओं का पार्टिसिपेशन अगर लेबर फोर्स में होगा, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में लेबर इंटेंसिव जो जॉब है उनमें, खासकर सेमी अर्बन जो वुमेन है जो कि क्वालिफाइड भी है इन सब चीजों के लिए, तो उनके ऊपर फोकस देकर चलिए तो और अच्छे लेवल पर आप लोग सिचुएशन को यहां पर संभाल पाओगे। तो ये कुछ सजेशन यहां पर इनके द्वारा दिए गए जो कि आप लोग यहां पर इंप्लीमेंट कर कर चल सकते हैं, जिसके चलते बहुत सारी चीजें जो हैं वो आप लोग सुधार पाएंगे। तो ये एक अच्छा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग यहां पर इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप लोग आइडिया रखिएगा, ये कुछ क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट यहां पर इस तरीके के देखने को मिल जाते हैं, ओके। बाकी यहां पर अगर मैं आप लोगों से बात करूं, एक आर्टिकल जो यहां पर है, ये एक आर्टिकल क्या दो आर्टिकल है यहां पर, ये दवाई के बारे में बात कर रहे हैं। कोविड नाइनटीन से रिलेटेड आप लोगों को पता है दवाई बनाई जा रही है और वो जो दवाई यहाँ पर वो यूएसए बेसिकली यहाँ पर काफी एक आगे लेकर चल रहा है उस दवाई के फील्ड में चीज। और मैंने आप लोगों को बताया भी था यहाँ पर जो कंपनी है फाइजर, वो यहाँ पर थर्ड लेवल का ट्रायल यहाँ पर कर रही है और काफी सारे लोगों पर ट्रायल कर चुके हैं और 95% तक वो सक्सेसफुल माना जा रहा है। यानी कि आने वाले टाइम में जल्दी ही आप लोगों को यहाँ पर दवाई देखने को मिलेगी जिसके बेस पर चीजें जो हैं वो सुधर सकती हैं और कोविड नाइनटीन की चपेट से हम लोग बाहर निकल सकते हैं। तो ये एक अच्छा तरीका है यहाँ पर, अगर जल्दी से जल्दी हम लोग सिचुएशन को यहाँ पर कंट्रोल कर पाते हैं तो ये एक अच्छी बात आप लोग यहाँ पर इसको देख सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर जो ये कार्टून है छोटा सा, इसको आप लोगों को मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, देख लेना एक बार इसको थोड़ा सा अगर कुछ लिखना चाहते हैं इसके बारे में। और यहाँ पर ये पोल्यूशन जो दीपावली की वजह से पोल्यूशन हुआ है तो उसके बारे में बात करें। देखिए यहाँ पर एक थोड़ा सा एक चीज देखने को मिलती है, दीपावली के पोल्यूशन के बारे में आप लोग बात करते हैं कई बार, दीपावली की वजह से पोल्यूशन हो रहा है, पर लेकिन और दूसरे जो मुद्दे हैं उनके पोल्यूशन के बारे में बात नहीं की जाती है। डीजल व्हीकल हो गए आज के डेट में अगर बात करें, न्यू ईयर पर जो पटाखे पटकाए जाते हैं उनके बारे में बात करें, शादी विवाह में जो चीजें होती हैं उनके बारे में बात करें, कई सारी सिटीज में काफी लार्ज स्केल पर जनरेटर यूज किए जाते हैं जो बिजली इलेक्ट्रिसिटी का भरपूर एक तरह से भरपाई करने के लिए, पूर्ति करने के लिए, उसके बारे में बात नहीं करते हैं। किसान जो है खेतों में जो एक तरीके से वो जलाते हैं उनके बारे में आप लोग बात करते हैं। यानी कि एक तरीके से कुछ ऐसे मुद्दे हैं, एक तो होता है कि वो नहीं कहते कि सबको एक तरीके से देखना, सारे मुद्दों को आप लोग ढंग से लेकर चलें। आप लोगों को दीपावली पे यहाँ पर किसान और पटाखे तो ये तो सारे याद आ जाते हैं, बाकी जो पूरे साल जो एक्टिविटी चलती रहती है उनके बारे में कोई बात नहीं करता है। तो कहीं ना कहीं फेलियर आप लोग बोल सकते हैं। बिल्कुल ऐसे है कि ये एक पर्टिकुलर नदी है, इसमें से बाढ़ आनी आनी है हर साल, यानी कि जब बाढ़ आएगी तब बोलने लगेंगे यार ये कर लेते हैं वो कर लेते हैं, फिर बाढ़ चली जाएगी, फिर उसी तरीके से नॉर्मल, फिर से बाढ़ आएगी, फिर से। तो ये एक तरीके से पॉलिटिकल जो विल है ना वो यहाँ पर काफी कम है, जिस जब ऐसी हरकतें देखने को मिलती है। जिस दिन पॉलिटिकल विल हो जाएगी ये सारी चीजें अपने आप सुधरना स्टार्ट हो जाएगी। तो पॉलिटिकल विल हमारी कंट्री में काफी कम है, जिसकी वजह से ऐसी हरकतें यहाँ पर सामने निकल कर आती है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, ठीक है। तो ये था आज का डिस्कशन, मैं आशा करता हूं कि आप लोगों ने इसको अच्छे से एंजॉय किया होगा। और जल्दी ही एक दो दिन में जब भी चीजें जो नॉर्मल हो जाएंगी तुरंत आप लोगों को यहाँ पर जो है वो पेन भी आप लोगों को यूज होता हुआ नजर आएगा। तब तक थोड़ा सा इसको एडजस्ट कीजिए, ठीक है। अपना फीडबैक देकर जरूर आप लोग जाइएगा। लेक्चर पसंद आता है तो ही लाइक और शेयर करना है, पसंद नहीं आता तो डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताना डिसलाइक क्यों गया, ताकि आने वाले टाइम में इसको जल्दी से जल्दी इंप्रूव किया जा सके। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो। तब तक के लिए जय हिंद।